हेलो दोस्तों, मैं विनोद आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत किस तरह से आप अपना नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में रजिस्टर करवाएंगे, जिससे कि आपको भी प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आपको घर मिले, आपको रहने के लिए छत मिले। इसमें बहुत सारे क्राइटेरिया है, जैसे कि E W S, L I G, M I G, ये सारे चीज़ मैं आपको बताऊंगा मेरे वीडियो में। इसके लिए आपको मेरा वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। आप मेरा वीडियो को अंत तक देखते रहिए। सबसे पहले दोस्तों, आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकॉन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आता रहता हूं। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना की क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्या है। पहला है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, जिसको हम लोग ई डब्ल्यू एस के नाम से जानते हैं। ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत आपका फैमिली इनकम तीन लाख तक होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आपका फैमिली इनकम तीन लाख के तक है तो आप ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा आता है L I G. L I G मतलब लाइट इनकम ग्रुप, जिसका इनकम तीन लाख से छः लाख तक का हो, ये एल आई जी के अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं medium income group. Medium income group को दो भागों में बांटा गया है, एक मीडियम इनकम ग्रुप वन और medium income group two. Medium income group one को शॉर्ट में बोलते हैं एम आई जी वन, जिसके अंतर्गत सैलरी बारह लाख के नीचे होना चाहिए, मतलब छः लाख से लेकर बारह लाख के नीचे होना चाहिए, वो आएंगे एम आई जी ग्रुप में। और जिनका सैलरी बारह लाख से लेकर अठारह लाख तक है वो आएंगे एम आई जी ग्रुप टू में। और एक आते हैं माइनॉरिटीज़। अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वोमेन भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर वो ई डब्ल्यू एस या एल आई जी अंतर्गत आते हैं, उन्हें भी पी एम ए मतलब प्रधानमंत्री आवास योजना के स्कीम के अंतर्गत उनको लाभ मिलेगा। दोस्तों, अब जानते हैं किस तरह से प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। आप मेरा प्रोसेस को ध्यान से देखिए, वन बाय वन मैं स्टेप आपको बताऊंगा किस तरह से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए। इसके लिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज में आपको टाइप करना है P M A Y, P M A Y करने के बाद आप सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं आपके पास स्क्रीन में प्रधानमंत्री आवास योजना दिखाई पड़ेगा। उसके ऊपर देखिए लिखा हुआ है PMAYMIS dot G O V dot in. आपको इसको क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये आपको PMAY-HFA(Urban मतलब प्रधानमंत्री आवास योजना का ऑफिशियल साइट पर आपको लेकर चला जाएगा। वहाँ पर आप देख सकते हैं मेनू बार है, आपका मेनू आपके पास खुलेगा। मेनू बार में आप देख सकते हैं यहाँ पर search beneficiary, citizen assessment, dashboard, C N A list. आपको क्लिक करना है सिटीजन असेसमेंट में। सिटीजन असेसमेंट में क्लिक कीजिए। सिटीजन असेसमेंट में क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ दिखा रहा है for slum dwellers benefits under other three components. आपको benefit under other three components पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास चेक आधार या वर्चुअल आईडी नंबर एग्जिस्टेंस आया है एक फॉर्म, इसको आपको फिलअप करना है। आप अपना आधार नंबर देकर या वर्चुअल आईडी नंबर देकर। तो अगर आपके पास आधार है, आधार पर आप क्लिक कीजिए। आधार पर क्लिक करने के बाद आपका 12 डिजिट का जो आधार नंबर है उस आधार नंबर को आप यहाँ पर डालिए। आधार नंबर डालने के बाद आप बगल में देख सकते हैं कि नेम एज पर आधार, जिस तरह से आपका आधार में नाम दिया है सेम टू सेम आपको यहाँ पर टाइप करना है। करने के बाद नीचे देखिए एक टर्म्स एंड कंडीशन दिया हुआ है, उसका नीचे देखिए रेड कलर का एक लिखा हुआ है click here to indicate that you have read and agree to share Aadhaar. इसको आपको क्लिक करना है। बोला है कि आपने टर्म्स टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ा है और आप अपने आधार को शेयर कर रहे हैं। इस इस बॉक्स को क्लिक करना है, मतलब इस बॉक्स को टिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको चेक पर क्लिक करना है। देख सकते हैं कि आपके पास एक नया फॉर्म फॉर्मेट बी खुल गया है, रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन ऑफ सर्वे।
आपको इसको ध्यानपूर्वक भरना है। देखिए स्टार रेड से लिखा हुआ है मार्क फील्ड आर मैंडेटरी, जहां पर स्टार रेड दिया है उसको आपको फिलअप करना मैंडेटरी है, ज़रूरत है, उसको आप छोड़ नहीं सकते, उस कॉलम को आपको फिलअप करना ज़रूरी है, अनिवार्य है। उसका देखिए नोट दिया है for income group greater than five fifty thousand per month can not apply online, और बता रहा है जिनका महीना का इनकम पचास हज़ार से ऊपर है वो ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते हैं, वो लोग डायरेक्ट बैंक से कांटेक्ट कर सकते हैं और बैंक के through C L S S M I G के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग जानते हैं किस तरह से फॉर्म को फिलअप करेंगे। सबसे पहले आपका स्टेट नेम दिखा रहा है, राज्य का नाम। राज्य का नाम आपको यहाँ से सेलेक्ट ड्रॉप बॉक्स से आपको कर लेना पड़ेगा। आपका राज्य का नाम यहाँ पर क्लिक कीजिए। जिस राज्य में आप रहते हैं उस राज्य को आप चूज़ कर लीजिए, किस राज्य में आप रहते हैं जहाँ से आप अप्लाई कर रहे हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए। मैं उदाहरण के तौर पर एक रैंडमली ले रहा हूँ बिहार, आप अपना स्टेट ले लीजिएगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट नेम, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज़ करना पड़ेगा। आप अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज़ कीजिए ड्रॉप बॉक्स को क्लिक करके। ड्रॉप बॉक्स में क्लिक करने के बाद आपका सारे डिस्ट्रिक्ट दिखाएगा जिस राज्य में आप रहते हैं, आप वहां से अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लीजिए। मैं एग्जांपल का तौर से गया डिस्ट्रिक्ट को चूज़ कर रहा हूं। इसके बाद आपको सिटी नेम, शहर का नाम, किस शहर पे आप रहते हैं उसे ड्रॉप बॉक्स करके क्लिक कीजिए। देखिएगा सिटी का नाम आपका दिखाएगा, वहाँ से आप चूज़ कर लीजिए। एग्जाम्पल के तौर से मैं गया सिटी चूज़ कर ले रहा हूँ, आप अपना सिटी चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए इधर दिया है are you from planning area development area, क्या आप योजना क्षेत्र या विकास क्षेत्र से हैं? अगर आप हैं तो यस, अगर नहीं तो नो। अगर नहीं पता है तो नो कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये मैंडेटरी भी नहीं है, नो करने से कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पर रेड है वहाँ आपको फिलअप ध्यानपूर्वक देना करना पड़ेगा। उसके बाद देखिए यहाँ दिया है प्लानिंग एरिया या डेवलपमेंट एरिया, योजना क्षेत्र और विकास क्षेत्र, आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए।
उसके बाद देखिए यहाँ पर आता है preferred component of mission under which survey need assistance under PMAY-HFA। Mission के घटक की प्राथमिकता जिसके अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजना सबके लिए आवास शहरी के तहत लाभकारी की सहायता के लिए आवश्यक है कि आपका क्लिक करते ही आ जाएगा। क्रेडिट लिंक सब्सिडी था, देखिए अफोर्डेबल हाउसिंग इन पार्टनरशिप या बेनिफिशियरी एलईडी कंस्ट्रक्शन और द इन्हेंसमेंट है, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। एग्जाम्पल के तौर से मैं क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी में क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं कि आपका नाम यहाँ पर ऑटोमेटिक दिखाएगा क्योंकि ये आपका आधार के द्वारा लिंक किया गया है, क्योंकि आधार का जो नंबर दिए थे और नाम उसी के हिसाब से यहाँ पर आ गया है। तो name of the head of the family दिखा रहा है, आपने आधार से आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपका हेड दिखा दे रहा है, फैमिली का हेड। उसके बाद आप यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, कौन सा जेंडर है आप, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर दिया है, मैं मेल हूँ, मेल को चूज़ कर ले रहा हूँ। उसके बाद आपका फादर्स नेम, फादर्स नेम आपको डालना पड़ेगा। आप कोशिश कीजिएगा जिस तरह का फादर नेम आपके आधार में दिया हुआ है या और बाकी डॉक्यूमेंट्स में दिया है उस तरह का आपका फादर्स का नाम आपको यहाँ टाइप कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, age of head of the family, आपका हेड ऑफ द फैमिली का उम्र क्या है। आप अगर आप खुद मुख्य हैं फैमिली हेड, आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपका खुद का एज डाल देना पड़ेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर एड्रेस दिया गया है, present address and contact details, वर्तमान पता और संपर्क ब्यौरा। तो house number, flat number, door number, आपका गांव में रहते हैं तो गांव का पूरा पता दीजिए, अगर शहर में रहते हैं तो शहर का फ्लैट का, हाउस का, डोर का नंबर आप डालिए, एड्रेस जिस तरह से लिखते हैं। उसके बाद street, name of the street, slum जो है गली मोहल्ले का नाम डालिए। उसके बाद आपको डालना है शहर का नाम, ऑटोमेटिक आ जाएगा, स्टेट का नाम आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट नेम आ जाएगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर डाल दीजिए, मोबाइल नंबर जो कि टेन डिजिट डालिएगा। अगर आप चाहते हैं कि वर्तमान एड्रेस ही आपका परमानेंट स्थायी एड्रेस है तो आप इसको क्लिक कीजिए, सेम एज प्रेजेंट एड्रेस। अगर आपका अलग है तो परमानेंट एड्रेस आप, आप डाल सकते हैं।
उसके बाद देखिए ownership details of existing house, आप जिस घर में रहते हैं मौजूदा मकान का मालिकाना हक क्या है, यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर दिया है मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हैं कि अनमैरिड है या सिंगल वोमेन विंडो जो है आप यहाँ पर डाल दीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं मैरिड हूँ तो मैरिड डाल देता हूँ, अनमैरिड है तो अनमैरिड डालिए, अगर विडो है तो विडो डालिए। उसके नीचे देखिए दिया है type of the house based on roof type, छत के आधार पर मकान का प्रकार, आप जहाँ रह रहे हैं वो किस तरह का मकान है, पक्का है, पक्का मतलब स्टोन चिप्स स्लैब से बना हुआ है, या आपका सेमी पक्का, सेमी पक्का मतलब आपका दीवार बना है, ऊपर में एल्वेस्टर या स्टील सीट दिया है या टाली दिया हुआ है, टाइल दिया है, ये आपका सेमी पक्का होता है, आधा पक्का आधा कच्चा। अगर या अगर आपका मकान कच्चा है, घास से बना है, थ्रेटेज बना है, तरपुलिन बना है या लकड़ी से बना है तो आपकी ये कच्चा आता है। तो जिस तरह का आपका मकान है आप यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद number of rooms in the dwelling excluding kitchen, रसोई घर को छोड़कर रिहायशी इकाई में कमरों की संख्या, मतलब आपके रूम, आपके घर में जितने रूम है किचन को छोड़ के ये लिखना है। मान के चलिए आपका दो रूम है और एक किचन है तो किचन छोड़ दीजिए, दो रूम लिखिए। अगर आपका एक रूम है तो एक ही रूम लिखिए, जो है वो आपको यहाँ डालना पड़ेगा। देखिएगा आधार नंबर आपका शो करेगा, जिस जो आधार नंबर आपने डाला है, name of the family head यहाँ पर आपका दिखाएगा। उसके बाद अदर आईडी टाइप, कोई दूसरा आईडी टाइप है मतलब आईडी कार्ड आपको एक डाल दीजिए। एक तो आप आधार दे ही रहे हैं, साथ में अगर आप चाहते हैं आपके पास पासपोर्ट है तो पासपोर्ट दे सकते हैं, पैन कार्ड है तो पैन कार्ड दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड है तो वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस है तो ड्राइविंग लाइसेंस, कोई भी एक चूज़ कर लीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं वोटर आईडी कार्ड चूज़ कर ले रहा हूँ तो वोटर आईडी कार्ड का डिटेल्स आपको यहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। उसके बाद आपके यहाँ दिखाएगा फैमिली मेम्बर्स डिटेल्स, परिवार के सदस्यों का विवरण, जो आपके साथ फैमिली मेम्बर्स रहते हैं, जो जो आपके परिवार के साथ रहते हैं उनका सारे डिटेल्स आपको वन बाई वन डालना है। सीरियल नंबर वन, नाम उनका डालना है नाम की जगह पर। उसके बाद रिलेशनशिप में क्लिक कीजिएगा, दिखाएगा रिलेशनशिप क्या है आपके उनके साथ, वाइफ है, हस्बैंड है, सन है या डॉटर है, जो है आप उनको वहाँ पर लिखना है। फादर्स, मदर्स, ब्रदर्स, सिस्टर, सारे चीज़ यहाँ दिया हुआ है वो आपको यहाँ डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर लिंग जेंडर दिया है, ये सारे चीज़ को पढ़िए और वन बाई वन फिलअप करते रहिए। बहुत ही आसान तरीका है ये फिलअप करने का प्रोसेस। आप फिलअप कीजिए, उसके बाद उसका एज डालिए, उसके बाद देखिए आधार, उनका आधार है, आधार कार्ड का नंबर डालिए। फिर आपको देखिए यहाँ पर दिया है सेलेक्ट आईडी टाइप, अगर उनका दूसरा कोई आईडी है तो वो आईडी डालिए, और उसके बाद दूसरा कोई आईडी है तो वो आप डाल सकते हैं यहाँ पर। डालने के बाद देखिए यहाँ पर दिया है ऐड, अगर मान के चलिए आपके फैमिली में दो या तीन मेंबर्स है, आप हैं, वाइफ है, बच्चा है, तो आपका तो नाम हेड ऑफ द फैमिली में आ गया। अगर आपके साथ आपका वाइफ है तो वाइफ का डिटेल्स डाल दीजिए। अब सोच सकते हैं कि यहाँ तो कॉलम एक ही दिया है और आपको बाकी लोग को कहाँ डालिएगा, तो देखिए यहाँ पर दिया है ऐड बोलकर, ऐड पर क्लिक कीजिए, देखिएगा बॉक्स खुल जाएगा। फिर अगर आपके और एक बॉक्स का ज़रूरत है तो और एक बॉक्स ऐड को क्लिक कीजिए और इस तरह करके पूरे फैमिली सदस्य का नाम डिटेल्स आप यहाँ अपना भर सकिएगा। उसके बाद रिलीजियस, देखिए आप कौन से रिलीजियस में आते हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख जो हैं आप यहाँ डाल दीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं हिंदू डाल दिया। उसके बाद जाति, जाति आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए कौन सा जाति में आप आते हैं। कास्ट आपको डालना है, अगर आप जनरल कास्ट है तो जनरल डालिए। उसके बाद आपको बैंक का नाम डालना है, बैंक डिटेल्स डालना है। आप जिस बैंक में चाहते हैं आपका सब्सिडी आए, प्रधानमंत्री आवास योजना का फंड आए, उसका डिटेल्स सही से डालिएगा। बैंक का नाम डालिएगा, स्टेट बैंक सिटी, कौन सा बैंक में सिटी है, बैंक का अकाउंट, अकाउंट नंबर, ये सारे चीज़ आप ध्यानपूर्वक भरिएगा। उसके बाद सेलेक्ट बैंक स्टेट, कौन सा स्टेट में आपका बैंक है, यहाँ से क्लिक करके चूज़ कर लीजिए। Number of years stayed in this town city, इस शहर में कितने साल से रह रहे हैं, इसका डिटेल्स आप यहाँ से सेलेक्ट में क्लिक कीजिए। यहाँ दिया है ज़ीरो टू वन ईयर्स, एक से तीन साल, तीन से पाँच साल या पाँच साल से ज़्यादा, जिस तरह का है आप जितने साल से शहर में रह रहे हैं वहाँ पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर दिया है size of existing dwelling unit carpet area, आप जिस मकान में रहते हैं उस मकान का कारपेट एरिया कितना है वो आप माप कर यहाँ पर डालना पड़ेगा। उसके बाद whether person with disabled, आप कोई डिसेबल है क्या, विकलांग है, अगर विकलांग है तो यस, नहीं है तो नो पर क्लिक करना है। उसके बाद whether the family owns any house anywhere in India, क्या आपका परिवार का अपना घर है भारत में कहीं भी, क्या परिवार के पास भारत में कहीं भी अपना मकान है, यस है तो यस, नो है तो नो, आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, रोजगार की स्थिति क्या है, यहाँ पर आपको चूज़ कर लीजिए। सेल्फ एम्प्लॉयड है कि सैलरीड है कि रेगुलर वेजेस हैं कि लेबर हैं कि अदर्स हैं, जो हैं आप वो सेलेक्ट कर लीजिए। एग्जाम्पल के तौर से मैं सेल्फ एम्प्लॉयड पर सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद ऑक्यूपेशन में आता है, ऑक्यूपेशन में क्या करते हैं आप, इसी तरह यहाँ सारे चीज़ दिया है। उसके बाद यहाँ दिया है average monthly income of household in rupees, परिवार की औसत मासिक आय आपका फैमिली का मंथली इनकम कितना है, फैमिली। उसके बाद दिया है does the family have a BPL card, क्या आपके परिवार के पास बीपीएल कार्ड है। अगर बीपीएल कार्ड है तो यस, और नहीं है तो नो। अगर यस है तो बीपीएल कार्ड का कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद देखिए हाउसिंग रिक्वायरमेंट ऑफ फैमिली, परिवार की आवास आवश्यकता नया के लिए या एनहांसमेंट मतलब रिपेयरिंग करने के लिए। अगर आप नया चाहते हैं तो न्यू कर दीजिए, रिपेयरिंग है तो न्यू, और रिपेयरिंग करना चाहते हैं तो इन्हेंसमेंट में कर दीजिए। मैं न्यू के लिए मैंने कर दिया। एक बार फॉर्म को ऊपर से लेकर नीचे तक ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए, देख लीजिए कहीं भी कोई गलती तो नहीं हुआ, क्योंकि एक बार अगर गलती होने से फिर बहुत दिक्कत होता है। तो आप एक बार पूरा ध्यान से देख लीजिए कुछ छूटा तो नहीं है। उसके बाद आपका देखिए यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन दिया है, इसको पढ़ लीजिए। और पढ़ने के बाद देखिए यहाँ पर एक बॉक्स दिया है कि आपको क्लिक करना है, और उसके बाद उसके बाद जो ये कैप्चा देख रहे हैं जो दिया है उसको आपको सेम टू सेम नीचे कैप्चा को आपको लिखना है। बड़ा है तो बड़ा, छोटा है तो छोटा। उसके बाद एक बार फॉर्म देख लीजिए। उसके बाद आपको फॉर्म को सेव करना है। सेव करने के बाद आप प्रिंट आउट ले लीजिए और देखिएगा सबमिट का बटन है, सबमिट कर दीजिए। तो दोस्तों आज आप जानें किस तरह से प्रधानमंत्री आवास योजना में आप अपना नाम रजिस्टर कराएं, किस तरह से आप अपना आधार कार्ड के द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए अप्लाई किए। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए अभी तक तो चैनल को जल्द से जल्द तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूंगा। धन्यवाद।